हेलो फ्रेंड्स, आज है 2 अक्टूबर और 2 अक्टूबर हमारे लिए विशेष क्यों है तो ये हम सब जानते हैं, क्योंकि 2 अक्टूबर को हमारे दो महापुरुषों का जन्म हुआ था और वो दो महापुरुष कौन-कौन से थे? महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री। 2 अक्टूबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस। तो यह जो डे है, यह जो आज का दिन है, बहुत स्पेशल है हमारे लिए। तो आज के इस दिन पर हम महात्मा गांधी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लाए हैं। मैं हूं प्रभाकर और स्वागत करता हूं आपका Studykar के इस यूट्यूब चैनल पर। चलिए करते हैं वीडियो को शुरू और देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का जो हमारा पहला प्रश्न है वह है अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर होगा 2 अक्टूबर। 2 अक्टूबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस। जिस दिन गांधी जी की जन्म जयंती होती है उसी दिन अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है। और ये कब से मनाया गया? 2007 से। यह भी फैक्ट नोट करना है, कब से मनाया जाता है? 2007 से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी का जन्म किस स्थान पर हुआ था? तो हम सभी को पता है महात्मा गांधी का जन्म हुआ था गुजरात के पोरबंदर नामक स्थान पर। कहाँ? गुजरात के पोरबंदर। तो जन्म स्थान किस स्थान पर हुआ था? पोरबंदर में हुआ था। तो कहाँ? और ये पोरबंदर है कहाँ? गुजरात में। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने भारत में निम्नलिखित स्थानों में से किस स्थान से अपना सत्याग्रह शुरू किया था? तो जब महात्मा गांधी 1915 में अफ्रीका से आए, कहाँ? भारत। तो भारत में 1917 से 1917 से उन्होंने अपना जीवन शुरू किया भारत में अंग्रेजों को भगाने के लिए, मतलब सत्याग्रह शुरू किए उन्होंने। और वो कहां से शुरू किए थे? चंपारण से। और चंपारण कहां पर है? बिहार में। 1917 में इन्होंने चंपारण से अपना पहला सत्याग्रह शुरू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित सत्रों में से किसमें गांधी जी ने अध्यक्षता की थी? तो एक अधिवेशन हुआ था 1924 में, कहां? बेलगाम में। कर्नाटक में एक स्थान है बेलगाम। तो 1924 में एक अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का, तो उस अधिवेशन में उन्होंने भाग लिया था, अध्यक्षता की थी उसमें। तो बेलगाम कहाँ है? कर्नाटक में। और 26 से 26 से 27 दिसंबर 1924 के मध्य हुआ था यह अधिवेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मोहनदास करमचंद गांधी को महात्मा के रूप में प्रथम बार पुकारा गया था, किसके द्वारा पुकारा गया था? तो यह पुकारा गया था रविन्द्रनाथ टैगोर। रविन्द्रनाथ टैगोर को हम किस नाम से पुकारते हैं? गुरुदेव। गुरुदेव के नाम से पुकारते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी।
तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने ही सबसे पहले मोहनदास करमचंद गांधी को क्या कहा था? महात्मा। मोहनदास करमचंद गांधी की जो मोहनदास करमचंद गांधी से महात्मा बनने तक का जो सफर था वो आसान नहीं था गांधी के लिए। तो सबसे पहले महात्मा किसने कहा था? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। ये फैक्ट नोट करना आप। फिर है, भारतीय असहयोग आंदोलन के दौरान गांधी जी को कौन सा पुरस्कार दिया गया था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, केसर ये हिंद। कौन सा पुरस्कार दिया गया था? केसर ये हिंद कहा गया था। और कौन से आंदोलन के दौरान? असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन 1920 से शुरू हुआ, 1922 तक। 1920 से शुरू हुआ और कब तक? 1922 तक चला। फिर इसके बाद ये अचानक गांधी जी ने बंद कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी का मानना था कि, गांधी जी का मानना था कि अंत और इसका अर्थ दोनों उचित ठहरना, ठहराना चाहिए। मतलब अंत और इसका जो अर्थ है वो दोनों उचित ठहराना चाहिए। तो ऑप्शन डी होगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी के पसंदीदा भजन के लेखक कौन है? वैष्णव जन तो तैने कहिए। तो यह सबसे अच्छा भजन था गांधी जी के लिए। तो यह किसने लिखा था? तो यह लिखा था नरसी मेहता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी, गांधीवादी समाजवाद में क्या है? गांधीवादी जो समाजवाद है उसमें क्या जरूरी होता है? राज्य कभी-कभी जरूरी होता है और कभी-कभी आवश्यक भी होता है। तो इसका ऑप्शन सी होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा गोलमेज सम्मेलन गांधी, कौन से गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने भाग लिया था? तो अंग्रेजों के साथ तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे। कितने? तीन। तो गोलमेज सम्मेलन हुए थे तीन, तो दूसरा जो गोलमेज सम्मेलन था उस गोलमेज सम्मेलन में उन्होंने भाग लिया था और दूसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ था 1931 में। और तीनों गोलमेज सम्मेलन में किसने भाग लिया था ये आपको कमेंट करके बताना है। तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाला व्यक्ति कौन था? महात्मा गांधी ने दूसरे में भाग लिया था, दूसरे वाले में, लेकिन तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाला व्यक्ति कौन था ये आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे इस वीडियो के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महात्मा गांधी ने निम्न में से किस आंदोलन में हथियार के रूप में भूख हड़ताल का पहला प्रयोग किया था? तो यह किया था अहमदाबाद स्ट्राइक 1918 में। उस आंदोलन में उस, उन्होंने हथियार न चला करके भूख हड़ताल को अपना हथियार बनाया था। मतलब हम अपने भूखे रह करके अपनी मांगे पूरी करवाएंगे। गांधी जी ने तो कभी हथियार चलाए नहीं, लेकिन फिर भी गांधी जी ने अंग्रेजों को भगाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो उनका हथियार क्या थे? भूख हड़ताल और अहिंसा, सत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में स्वतंत्रता संग्राम के लिए राजनीतिक परिदृश्य पर गांधी जी के आने से पहले चरमपंथियों का नेतृत्व किसने किया था? तो जो गांधी जी ने 1917 से शुरू किया, उसके पहले वो काम कौन कर रहा था? गोपाल कृष्ण गोखले, जो कांग्रेस के नरम दल के नेता थे। कौन? गोपाल कृष्ण गोखले।
तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा महात्मा गांधी के राजनीतिक किसी महात्मा गांधी का राजनीतिक गुरु माना जाता है? तो भाई कौन है? गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले को महात्मा गांधी अपना राजनीतिक गुरु मानते हैं। एक बात और नोट कर लें इसको, जो महात्मा गांधी के प्राइवेट सेक्रेटरी थे वो कौन थे? महादेव। आप याद रखें, प्राइवेट सेक्रेटरी कौन थे? महादेव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी द्वारा निम्न में से कौन सा समाचार पत्र प्रकाशित नहीं किया? उन्होंने कौन सा समाचार पत्र प्रकाशित नहीं किया? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, वंदे मातरम नामक उन्होंने समाचार पत्र प्रकाशित नहीं किया। बाकी नवजीवन, हरिजन और युवा भारत, ये उन्होंने तीनों समाचार पत्र प्रकाशित किए हैं। तो आपके एग्जाम में यही पूछा जाएगा कि कौन से किए हैं, तो नवजीवन, हरिजन और युवा भारत, और कौन सा नहीं किया है तो वंदे मातरम उन्होंने नहीं किया है प्रकाशित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने निम्नलिखित पुस्तकों में से कौन सा नहीं लिखी है? मतलब कौन सी पुस्तक को नहीं लिखा है, तो बताना है। हिंदू जीवन का दृष्टिकोण, सच्चाई के साथ मेरा प्रयोग, स्वास्थ्य की कुंजी, हिंदू स्वराज, तो इसका आंसर होगा हिंदू जीवन का दृष्टिकोण। इस प्रकार की कोई पुस्तक नहीं लिखी है महात्मा गांधी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी आखिरकार दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस कब आए? तो पहले बता चुके हैं 1915 में आए थे। कब? 1915 में। वो 9 जनवरी 1915 को आए थे। कब? एक डेट याद रखें, 9 जनवरी, 9 जनवरी 1915 को वो दक्षिण अफ्रीका से भारत पहुंचे। तो इसी दिन प्रवासी भारतीय दिवस भी मनाया जाता है 9 जनवरी को, ये भी आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है होगा हमारा, भारत में पहली बार महात्मा गांधी की जो कारावास की सजा थी वो कितनी थी? तो छह साल की सजा मिली थी उन्हें। कितने साल की? छह साल की। पहली बार उन्हें छह साल की सजा सुनाई गई थी। गांधी जी को की जो पहली यात्रा है जेल के लिए वो छह साल के लिए हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आंदोलन गांधी जी द्वारा शुरू नहीं किया गया था? तो इसका आंसर होगा स्वदेशी आंदोलन, क्योंकि स्वदेशी आंदोलन जो है वो 1905 से शुरू हो गया था। 1905 जब बंगाल विभाजन हुआ उसके बाद स्वदेशी आंदोलन शुरू, और तब गांधी जी यहाँ भारत में थे ही नहीं, क्योंकि 1915 में आए हैं गांधी जी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके संबंध में गांधी जी ने क्रेसिंग बैंक पर पोस्ट डेटेड चेक का प्रयोग किया था? तो इसका आंसर होगा क्रिप्स मिशन। क्रिप्स मिशन के बारे में उन्होंने ये शब्द प्रयोग किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या गांधी जी के एकादश महाव्रत में शामिल नहीं? उन्होंने 11 महाव्रत बताए हैं, उनमें से क्या शामिल नहीं है? अनुशासन। अनुशासन की बात उसमें नहीं की गई है। उन्होंने उन 11 महाव्रतों में अनुशासन को शामिल नहीं किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी के सर्वोदय संबंधी विचारों पर किसका प्रभाव पड़ा था? तो जो सर्वोदय संबंधी विचार थे उस पर विचारों पर किसका प्रभाव था? तो इसका आंसर होगा जॉन रस्किन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को मलंग बाबा किसने कहा था? तो मलंग बाबा कहा था सीमांत गांधी। कौन? खान अब्दुल गफ्फार खान। इन्होंने कहा था भैया पहली बार क्या मलंग बाबा शब्द यूज किया था गांधी जी के लिए। और खान अब्दुल गफ्फार खान के लिए कौन सा शब्द यूज किया जाता है? सीमांत गांधी। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा हमारा, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी को कहां बंदी बनाकर भेजा गया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में शुरू हुआ था। कब हुआ था? 1942 में। और 1942 में शुरू हुआ और इसी आंदोलन में करो या मरो का नारा दिया गया। करो या मरो, डू या डाई, डू और डाई, करो या मरो का नारा दिया गया। अब भैया इसमें करो या मरो का नारा दिया गया था, बिल्कुल आर पार की लड़ाई होनी थी इसमें। तो अंग्रेज घबराए, तो उन्होंने कहा कि जो इस आंदोलन को लीड कर रहा है पहले नेता को ही पकड़ लो, तो आंदोलन अपने आप खत्म हो जाएगा। तो उन्होंने गांधी जी को और जितने बड़े बड़े नेता थे उन सबको गिरफ्तार कर लिया। तो वो सोच रहे थे कि अब हम आंदोलन दबा देंगे, लेकिन ये आंदोलन जन आंदोलन बन चुका था। मतलब इसमें जनता खुद लीडर बन करके काम कर रही थी। जनता कह रही थी कि हमारे लीडर भले जेल में हैं लेकिन हम लड़ाई लड़ेंगे। किस आंदोलन में? भारत छोड़ो आंदोलन में। तो उन्हें बंदी बनाकर कहां भेजा गया था? पुणे जेल में। कहां भेजा गया? पुणे जेल, मतलब आगा खां पैलेस पुणे में भेज दिया गया उन्हें। भारत छोड़ो आंदोलन का विरोध किसने किया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन जो है 1942 में शुरू हुआ था। तो इसका विरोध कई ऐसे संगठन थे जिन्होंने किया था इसका विरोध। इसके अलावा डॉक्टर अंबेडकर ने भी इसका विरोध किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा हमारा, महात्मा गांधी ने यह घोषणा कब की कि भारतवासी अपने राजनीतिक भाग्य का स्वयं निर्धारण करेंगे? तो यह घोषणा की थी उन्होंने 1922 में, जब उन्होंने असहयोग आंदोलन समाप्त किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी के अनुसार अहिंसा और सत्य के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, अहिंसा साध्य है और सत्य साधन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑल इंडिया खिलाफत कॉन्फ्रेंस का अध्यक्ष 1919 में किसे चुना गया था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, महात्मा गांधी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को बापू किसने कहा था? तो महात्मा गांधी को बापू कहा था किसने? हमारे नेताजी। और नेताजी के नाम से किसे जाना जाता है? ओ सॉरी, महात्मा गांधी को बापू किसने कहा था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी जो होगा वो होगा इसका सही। और सुभाष चंद्र बोस ने क्या कहा था? राष्ट्रपिता। तो ये आप याद रखेंगे। तो जवाहरलाल नेहरू ने बापू कहा था और सुभाष चंद्र बोस ने क्या कहा था? राष्ट्रपिता। इसके अलावा मलंग बाबा किसने कहा था? तो मलंग बाबा कहा था किसने?
खान अब्दुल गफ्फार खान। तो ये आप कुछ उपनाम भी याद रखेंगे। तो गांधी जी के विषय में हमने कुछ झांकने की, उनके जीवन के बारे में समझने की कोशिश की इन प्रश्नों के माध्यम से। गांधी जी का जो जीवन है वो अठारह सौ उनहत्तर से 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर से शुरू होता है और 30 जनवरी 1948 तक उनका जीवन रहता है। लास्ट में उनकी हत्या कर दी जाती है। तो इस प्रकार से हम भी अपने जीवन में महात्मा गांधी से कुछ सीख सकते हैं। उन्होंने कहा था कि हम ऐसे सीखें कि जैसे हमारा कल अंत होने वाला हो, जैसे हम मतलब उनके जो विचार हैं वो बहुत इंस्पायर करते हैं आज भी हमारे। ये बात अलग है कि वो अब कुछ बातों में प्रासंगिक नहीं है, लेकिन फिर भी हमारा, हमें उनसे सीखना चाहिए। तो चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।